भाई एक अमीर इंसान की ज़िंदगी ना बहुत डिफ़िकल्ट होती है। एक अमीर बेचारा जिन परिस्थितियों में उलझा पड़ा होता है, तुम तुम समझ भी नहीं पाओगे यार। यार हम मेहनत नहीं वर्कआउट करते। वर्कआउट करने के बाद हम खाना खाना चाहते हैं तो हमें डाइट मिलता है यार, तुम नहीं समझोगे। यार हम भी चाहते हैं कि लोगों के बीच में जब हम बैठे तो चार गरीबी से भरी कहानियाँ सुनाएँ। वहाँ से उठ के जब निकले तो चार लोग रोए। यार गरीबी में जीना एक फन है यार, अमीरी में जीने में क्या फन है मुझे समझ नहीं आता। कल को मेरा कोई दोस्त मर जाएगा, मैं तुम लोगों के साथ रोते रोते जाना चाहूँगा ना। ऐसे में हर बात बात पे मुझे हेलीकॉप्टर से कहीं जाना पड़ता है। यार मैं भी चाहता हूँ तुम लोगों की तरह कहीं रोड साइड लड़ाई करूँ, नाले में पड़ा मिलूँ। महलों में लड़ाई होती है यार मेरी। यार मैं भी चाहता हूँ मेरे दांत लाल रहे, मैं गुटखा खाऊं, लेकिन हर छोटी छोटी बात में मुझे एडवांस पीना पड़ जाता है, बताओ। यार मैं भी चाहता हूँ कल को मैं कॉलेज में फेल हो जाऊँ, मुझे कॉलेज से निकाल दिया जाए।
भोसड़ी के कॉलेज ही तेरा है।
मेरी गलती है ये। तुम देख रहे हो कितना पसीना आ रहा है मुझे। अभी मैं यहाँ से निकलूँगा, गाड़ी में बैठूँगा, सीधे महल में जाकर के उतरूँगा, वहाँ भी एसी चल रहा होगा, ये भी, ये जीना भी कोई जीना है? नहीं भाई, तू समझ ही नहीं रहा है, गरीबी में जीना है, कला है, क्योंकि तेरा बाप गरीब, दादा गरीब, परदादा गरीब, उसका बाप भी गरीब, सातों पुश्ते गरीब, मेरा क्या, मेरी मेरी सातों पुश्ते अमीर है यार। अब देख तू गरीब है, तू मुझे लेने कहाँ तक आया? गेट तक आया ना? आया ना गेट तक लेने। अब मेरा घर बना है दो सौ एकड़ में, मेरे घर से मेरे मेन गेट का डिस्टेंस कम से कम तीन चार किलोमीटर का है यार। मैं, तू सोच, मैं मैं तुझे मैं तुझे गाड़ी, मैं तुझे रेंज रोवर में लेने आऊँगा, ये कोई तरीका है दोस्तों से मिलने का? ये कोई तरीका, मैं तुझे पैदल भी नहीं लेने आ पाऊँगा, ये कोई तरीका है? तू यहाँ खड़ा था ना, खड़ा था ना तू? तू है गरीब एक नंबर का, तू गेट पे खड़ा था ना मेरे लिए। अब देख तेरी किस्मत इतनी अच्छी, मेरे जाते ही तू अपने इस गरीब खाने में अपनी गरीब बीवी के साथ पड़ा रहेगा। मेरे वहाँ जाते के साथ ही तीन तीन कुवैती लड़कियाँ मुझ पर कूद जाएगी, ये कोई किस्मत है? मैं भी चाहता हूँ कि मैं लोगों से उधार मांगू, लोग मुझे गालियाँ दे दे कि मुझसे पैसे वापस मांगे, मैं खाने को तड़पूं। तू शायद समझना नहीं चाह रहा है, लेकिन मैं भी चाहता हूँ कि मैं जब किसी सर्कल में बैठूं तो लोग मुझे एक गरीब इधर आकर के बुलाएं। मैं भी चाहता हूँ कि मेरे कपड़े फट जाए तो मैं रफू कर रहा हूँ, चलते चलते गांड फट जाए, चप्पल घिस जाए तो मैं चप्पल से लाऊं। मेरा पीए मैनेजर सब हैंडल कर लेता है यार, मुझे कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। मैं महलों में बैठा रहता हूँ, मैं क्या करूँ मुझे बता, ये कोई लाइफ है? तुझे क्या लगता है मेरा मन नहीं करता किसी लड़की को पटाने का, किसी भाभी के पीछे भागने का? लेकिन किस्मत ऐसी है कि मुझे मालदीव्स में किसी रशियन को बुला के इटालियन के साथ सोना पड़ जाता है यार। नहीं अब तू मुझे बता, ये जो चीज़ें, हाँ
सर सर आपका चॉपर हेलीपैड पर खड़ा है।
अच्छा बताइए, कोई लाइफ है ये लाइफ, ये कोई लाइफ है?